हेलो फ्रेंड्स, और कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है मेरे एक और नई वीडियो में। आज देखिए हम क्या बनाते हैं। ये पराठा है जिसको मैंने घर के बने हुए घी में बनाया है। एकदम मस्त करारा नमकीन पराठे हैं। देखते हैं कैसे बनाते हैं इसको। इसके लिए पहले मैंने कढ़ाई चढ़ाया है, उसमें तेल डाल दी है एक चम्मच। इसको मैंने गरम कर लिया है। अब इसमें एक चम्मच जीरा डाला है। उसके बाद मैं दो हरी मिर्ची और आधा इंच अदरक के टुकड़े का जो पेस्ट बनाया है, वो डालूँगी। अब इसे डाल देती हूँ, इसको सेक के थोड़ी देर। अब हम जो पालक साफ़ करके रखे हैं, उसको डाल लेती हूँ। सारे पालक मैं डाल ली हूँ। ये ढाई सौ ग्राम पालक है, जिसको मैंने साफ़ करके बारीक बारीक काट लिया है। अब इसको जब थोड़ा थोड़ा सेक लेंगे। ये देखिए हमारा सीख गया। अब ये मसाले ले रखे हैं मैंने। एक चम्मच अजवाइन है, एक चम्मच मिर्च है और हल्दी आधा चम्मच है और नमक स्वाद अनुसार है। मैंने डेढ़ चम्मच लिया है। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं नमक मिर्च कम या ज़्यादा। इसको भी अच्छी तरीके से फेंट लेंगे हम। उसके बाद ये मैंने आधी कटोरी से थोड़ी ज़्यादा बेसन ले रखी है, इसको भी हम डाल के इसमें फेंट लेंगे। इसको मैं डाल लेती हूँ। अभी गैस चालू है और कम आंच पे है। तेज़ आंच पे हम नहीं डालेंगे, कम आंच पे ही डाल के अच्छे से इसको फेंट के निकाल लेंगे। ये देखिए, मैंने निकाल लिया है। अब इसको थोड़ा सा ठंडा करके आटा में डाल देंगे। ये ठंडा हो गया था, आटे में डाल लिया मैंने। अब आटा गूंद के मैं आपको दिखाती हूँ। यह आटा गूंद लिया मैंने, अब पंद्रह मिनट तक रेस्ट पे रख दिया था। अब इसके थोड़ा सा घी लगाकर लगाकर हाथों से अच्छे से मसल लेंगे इसको, चिकना कर लेंगे आटों को। उसके बाद लोई बना लिया मैंने। अब इसके पराठे सेक लेंगे। जिस तरह से नॉर्मल पराठे बनाते हैं ना, उस तरह से इसको बेल लेंगे पहले और फिर अच्छे से करारा करारा सेक लेंगे। ये मेरे पास घर के बने हुए घी हैं, उसी का मैंने पराठा बनाया है। आप चाहो तो तेल से भी बना सकते हो। और फ्रेंड्स, आप लोग की दिवाली कैसी रही, ये भी बताइएगा हमें कमेंट सेक्शन में। और वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और इसको मैं सेक लेती हूँ अच्छे से, लाल लाल करारे करारे। ये हमारे पराठे सीख गए हैं, देखिए कैसे लाल लाल हैं।